एक सर्वे कंडक्ट किया गया जिसके हिसाब से 61% marketers ने बताया कि उनकी marketing स्ट्रेटेजी का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया है आज के टाइम पे AI. 80% business और टेक लीडर्स ने भी यही बोला कि AI की वजह से उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। तो आने वाले टाइम में AI रूल करेगा पूरी इंडस्ट्री को और आपके काम को बहुत आसान कर देगा। अगर आप एक मार्केटर हो, डिजिटल मार्केटर हो, तो AI आज के टाइम पे भी आपकी बहुत ज़्यादा मदद कर रहा है अलग-अलग वर्टिकल के अंदर। और अगर मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता के चलूं तो भाई AI ने marketing इंडस्ट्री को एकदम रेवोल्यूशनराइज कर दिया है। तो आज की वीडियो में हम यही बात करेंगे किस तरीके से AI digital marketing का तरीका चेंज कर रहा है। सबसे पहली चीज कंटेंट ऑटोमेशन। आज के टाइम पे AI कंटेंट को ऑटोमेट कर रहा है। आज के टाइम पे ऐसे AI टूल आ गए हैं जिनसे आप ब्लॉग क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको अपनी वेबसाइट के लिए कंटेंट क्रिएट करना है, हेडिंग्स क्रिएट करनी है, तो आप उसको भी क्रिएट कर सकते हैं। आपने जो कंटेंट AI से प्रोड्यूस किया है, आप उस कंटेंट को AI से वॉइस में कन्वर्ट कर सकते हैं।
Starting your own business can be daunting, but there are a number of ways to make it a success. One way is to subscribe to Intellectual Indies.
और इतना ही नहीं, अगर आप AI से सोशल मीडिया पोस्ट बनाना चाहते हैं तो AI से आप सोशल मीडिया पोस्ट भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से पूरी इंडस्ट्री चेंज हो रही है कंटेंट की दुनिया के अंदर। अब थोड़ा सा मैं टेक्निकल समझाने की कोशिश करता हूं ये चीज़ हो कैसे रही है। ये चीज़ रेवोल्यूशनराइज हुई जब openai आया मार्केट के अंदर और उन्होंने कहा कि भाई हमारा न्यूरल इंजन आज के टाइम पे एक इंसान की तरह कंटेंट लिख सकता है। तो ये बेसिकली कर क्या रहा है, ये पूरे इंटरनेट को स्कैन कर रहा है, जितनी भी वेबसाइट लिखी हुई है, जो भी ब्लॉग लिखे हुए हैं, उन सबको पढ़ रहा है और उसको समझ रहा है। उसको समझने के बाद जब आप उससे कुछ पूछते हो तो वो आपको उसका आंसर दे रहा है। अभी आज के टाइम पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज चल रही है, हर लोग उसके बारे में बात कर रहे हैं, chat gpt 3। तो बेसिकली है क्या ये? ये वही GPT 3 के ऊपर ही काम कर रहा है। आप जो क्वेश्चन पूछ रहे हो इंटरनेट से एक तरह से रिसर्च करके आपको आंसर दे रहा है। अब ये जितने भी कंटेंट जनरेशन Tools है, इसका एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है जिसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है। वो क्या है? वो है आप रिलाई नहीं कर सकते उनने जो फैक्ट्स दिए हैं आपको। आज के टाइम पे अगर मैं AI की बात करके चलूँ तो AI आपको बहुत अच्छा कंटेंट क्रिएट करके देगा, पर उसके अंदर जो फैक्ट्स लिखे होते हैं ना, वो कई बार गलत हो सकते हैं, क्योंकि वो जो फैक्ट्स, जो डेटा लेके आ रहा है वो इंटरनेट से ही लेके आ रहा है। अगर वो इंटरनेट से लेके आ रहा है तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि इंटरनेट पे जितनी भी चीज़ें लिखी है वो सच नहीं है। अगर आप डिजिटल मार्केटर हो तो आपको ये बात पता होगी, अगर आप गूगल के ऊपर कुछ सर्च मारते हो तो आपको जो स्टार्टिंग में रिजल्ट दिखाई देते हैं ना, तो ज़रूरी नहीं होते कि वो सच होते हैं। वो एसईओ के हिसाब से ऑप्टिमाइज होते हैं, इसलिए आपको ऊपर दिखाई दे रहे होते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं होता कि वो सच होते हैं। अगर मैं अपनी कंपनी की बात करके चलूं तो हम इन कंटेंट जनरेशन टूल का यूज़ करते हैं अपने फेसबुक एड्स की कॉपी जनरेट करने के लिए।
अपने क्लाइंट्स की वेबसाइट्स की हेडिंग जनरेट करने के लिए, और इतनी ब्यूटीफुल, इतने अच्छे कॉपीराइटिंग वाला कंटेंट लिख के देते हैं आपको, आप बिलीव नहीं कर सकते। अब ये चीज़ हो कैसे रही है? अगेन इनका एक AI मॉडल होता है, तो हमको मॉडलिंग करनी होती है, हमको ट्रेन करना होता है AI को, समझाना होता है कि इसका मतलब ये है। तो जितने भी Tools है, बहुत सारे मार्केट के अंदर टूल आ गए हैं रिटर्न कंटेंट क्रिएट करने के लिए, वो सारे के सारे मतलब मेजरली GPT 3 के ऊपर काम कर रहे हैं, openai के ऊपर काम कर रहे हैं। तो openai उनको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है जिसके ऊपर एक वो लेयर बना रहे हैं जिसको वो ट्रेन कर रहे हैं, जो कि openai को बताती है कि किस टाइप का कंटेंट आपको जनरेट करना है। और अगर मैं सोशल मीडिया की बात करके चलूँ तो ऐसी <laughs> ऐप्स आ गई है जो आपको पोस्ट बना के दे देगी। क्रिसमस आ रहा है तो क्रिसमस की फोटो ले लो, बहुत सारे ऑप्शंस है, आपको अपना लोगो लगाना है, थंबनेल लगाना है, जो लगाना है उसके ऊपर आप लगा सकते हो विथ सम क्लिक्स, और सब कुछ आपके लिए वो बना के दे रहा है। कुछ ऐसे ऐसे प्लेटफॉर्म्स भी आ गए जो आपको शेड्यूलिंग भी करके दे रहे हैं, मतलब कुछ नहीं करना, बस डालो yes no yes no yes no done, बन गया, हो गया काम। अगली एक बहुत अच्छी चीज़ हो रही है जो कि मुझे पसंद आ रही है क्योंकि मैं मार्केटर हूँ और हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल है, वो है प्रेडिक्टिव एनालिटिक्स। अब अगर आपको पता हो, आप किसी भी वेबसाइट को विजिट करते हो तो वहाँ पे आता है क्या उसको आप कंप्लाई के लिए अप्रूव करते हो या फिर नहीं करते। तो बेसिकली क्या है, यूरोपियन यूनियन का एक रूल है जिसके हिसाब से आप वहाँ के लोगों को ट्रैक नहीं कर सकते उनकी बिना परमिशन के। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आप अगर यूरोप के अंदर हो और मेरी वेबसाइट को विजिट कर रहे हो तो अगर आप चाहो तो मैं आपको ट्रैक ना करूँ। आज के टाइम पे जैसे सफारी ब्राउज़र है, क्रोम भी आने वाले टाइम में इस चीज़ को शुरू करेगा कि लोगों को वो ट्रैक ही नहीं करेंगे। मतलब अगर गूगल एनालिटिक्स यूज़ कर रहे हो, गूगल एनालिटिक्स एक ऐसा टूल है जो आपको बताता है आपकी वेबसाइट पे कितना ट्रैफिक आ रहा है, तो टूल को पता ही नहीं लगेगा आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक कितना आ रहा है। एक्चुअली लोग आ रहे हैं पर उसके हिसाब से आ ही नहीं रहे क्योंकि उसको पता ही नहीं है कि आ रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाएगी आने वाले टाइम पे मार्केटर्स के लिए। सिमिलरली अगर हम एड्स की बात करके चले तो अभी रिसेंटली फेसबुक के साथ में बहुत बड़ा धोखा हुआ। फेसबुक का एल्गोरिदम क्या कर रहा था? फेसबुक का एल्गोरिदम आपको ट्रैक कर रहा था, आपको समझ रहा था, उसके हिसाब से आपका बिहेवियर प्रिडिक्ट करता था और फिर आप उनको एड्स दिखा पाते थे। तो ये जो प्रिडिक्शन चल रहा था ये भी अगेन AI की वजह से हो रहा था। पर एप्पल ने कहा कि भाई मैं तेरे को ट्रैक नहीं करने दूंगा। उन्होंने ट्रैकिंग को रोक दिया, जिसकी वजह से उनका AI वीक होता चला गया। अब अगर AI वीक हो गया तो इसका प्रॉब्लम समझ रहे हो कितना बड़ा हो गया? आपकी फेसबुक की टारगेटिंग खराब होती चली जाएगी। आप फेसबुक पे ऐड चलाओगे तो उस लेवल का रिटर्न नहीं आएगा। तो ये फ्यूचर है, ये मान के चलो फ्यूचर के अंदर लोग अपनी प्राइवेसी की तरफ जाएंगे, लोग चाहेंगे कि लोग उसको ट्रैक ना करें। तो यहीं पे ये चीज़ आती है प्रेडिक्टिव एनालिटिक्स, जो कि एक तरह से आपको प्रेडिक्ट करके देगा। अगर मैं रिसेंटली गूगल एनालिटिक्स के अपडेट की बात करके चलूँ, जिसको हम जी ए फोर भी कहते हैं, तो वो प्रेडिक्टिव एनालिटिक्स के ऊपर काम कर रहा है। वहाँ पे आपको वो जो डेटा दिखा रहा है वो AI के साथ में जुड़ के आ रहा है। एक्चुअल आपकी वेबसाइट पे शायद 40 लोग ट्रैक कर पाया है, पर उसको लगता है कि 60 लोग आए होंगे, क्योंकि उसका AI बताता है कि ऐसे इतने परसेंट लोग होते हैं इस कैटेगरी ऑफ business के अंदर जो अपनी ट्रैकिंग को बंद करके रखते हैं। अब बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनको Digital Marketing बहुत अच्छे लेवल पे नहीं आती या फिर अभी बिगिनिंग पे आ रहे हैं marketing के अंदर। तो सिंपल सी बात, इसका फायदा क्या हो रहा है, इससे आप अपनी सेल्स फोरकास्टिंग कर सकते हो। आप आइडिया लगा सकते हो कि अगर हम इसी तरीके से चलते रहे तो छः महीने के बाद हमारा रेवेन्यू कितना हो जाएगा, अगर हम इसी तरीके से ग्रो करते रहे तो हम कितने परसेंट से ग्रो करेंगे, क्या हम ये स्ट्रैटेजी को जो चला रहे हैं क्या इसकी वजह से रिटर्न आ भी रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो ये सब कुछ मैनुअली करना ऑलमोस्ट नामुमकिन था, पर बहुत सारे ऐसे टूल आ गए हैं जो आपके लिए प्रिडिक्ट कर पा रहे हैं और ये बहुत बढ़िया चीज़ हो रही है। तीसरी एक बहुत अच्छी चीज़ हो रही है, वो हो रही है एड टारगेटिंग और बिडिंग। बहुत बढ़िया चीज़ हो रही है। अगर आप गूगल एड्स का यूज़ करते हैं तो उसके अंदर एक चीज़ आती है ऑटो एड्स। ऑटो एड्स अपने हिसाब से कीवर्ड सिलेक्ट करती है और अपने हिसाब से आपके टारगेट ऑडियंस को एड्स दिखाती है। अभी के टाइम पे ऑटो एड्स उस लेवल की पावरफुल नहीं है, पर आने वाले टाइम में जैसे जैसे लोग उसको यूज़ करेंगे, जैसे जैसे उनका AI ट्रेन होगा, AI इस तरीके से ही काम करता है। AI को आपको ट्रेन करना पड़ता है, समझाना पड़ता है कि किस तरीके से तेरे को चलना है। तो जैसे जैसे उनका AI ट्रेन होता चला जाएगा, ऑटो एड्स और इम्प्रूव होती चली जाएगी। और ये खाली नहीं हो रहा, बहुत सारे ऐसे Tools भी आ गए हैं जो आपके लिए बिडिंग्स को भी AI के साथ में जोड़ देते हैं। तो अगर आप गूगल एड्स पे एड्स चलाते हो तो आपको कई बार बिडिंग को स्विच करना पड़ता है। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, आपको बस AI Tools आ गए हैं, आपको बस क्लिक करना है और आपके लिए सब कुछ अपने आप हो जाएगा। तो आप फ्यूचर इमेजिन कर पा रहे हो कि क्या जाने वाला है। मतलब एज अ डिजिटल मार्केटर हमारा business खराब हो सकता है। क्लाइंट AI Tools के हिसाब से ही अपनी खुद की वेबसाइट बना लेगा और उन्हीं Tools का यूज करके अपनी AI से एड चला लेगा, उन्हीं Tools का यूज करके अपने सोशल मीडिया के पोस्ट भी बना लेगा, अपनी हेडिंग वेडिंग जो भी उसको बनानी है वो वहीं से AI Tools के थ्रू बनाता रहेगा। हम marketers का काम क्या रह जाएगा? अभी डरने की बात नहीं है, AI हमको रिप्लेस नहीं करेगा। वो मैं लास्ट में समझाऊंगा कि कैसे नहीं करेगा। अगली एक बड़ी मस्त चीज हो रही है, वो है चैट बॉट्स। तो मैंने आपको बताया AI Tools कंटेंट जनरेट कर सकते हैं, अब उसी को चैट बॉट के अंदर इंटीग्रेट किया जा रहा है। आज के टाइम पे भाई बहुत ज़्यादा chatgpt चल रहा है, तो वो भी एक तरह का चैट बॉट ही है। तो अगर मैं उसको अपने हिसाब से, अपने business के हिसाब से ट्रेन कर दूं, तो मुझे अपनी वेबसाइट के अंदर किसी को बिठाना नहीं पड़ेगा। आज के टाइम पे अगर आप मेरी वेबसाइट के ऊपर जाते हो, वहाँ पे चैट करते हो, तो वो हमारी टीम के पास में आता है, हमारी टीम उसका रिप्लाई करती है। हाँ, हमने एक लेवल का चैटबॉट बना रखा है जो कि नॉन AI है, जो कि एक स्पेसिफिक कमांड्स के ऊपर चलता है और आपको आंसर देता है। पर एक लेवल के बाद में आप अगर उनसे क्वेश्चन पूछते हो तो वो आंसर नहीं दे पाता है।
और इसके अंदर अगर हमने AI ले आए और उसको AI को नेक्स्ट लेवल ट्रेन कर दिया, तो आप समझ नहीं पा रहे हो कि एक जॉब खा सकता है जो कि सिर्फ चैट संभालता था, उसकी जॉब जा सकती। और आप जितना आसान सोच रहे हो चैट के अंदर, उतना आसान नहीं है दुनिया। अभी तो बस स्टार्टिंग है, टाइम बताएगा, क्योंकि पहले भी ये किया जा चुका है जहाँ पे लोगों को गालियाँ सुननी पड़ी थी। मतलब आप चैट से बात कर रहे हो, वो आपको गालियाँ सुना रहा है। अभी के टाइम पे मान के चल रहा हूँ कि इनको वर्ड्स को ऑफेंसिव ट्रीट कर दिया गया होगा कि ऐसे वर्ड्स का यूज़ नहीं करना, पर ये AI है। AI को आप जैसे ट्रेन करोगे AI वैसा बन जाएगा। तो अगर AI को गलत तरीके से ट्रेन किया गया तो AI गलत रिजल्ट्स ला के देगा। ये एक रिस्की चीज़ हो सकती है कंटेंट की दुनिया के अंदर अगर गलत ट्रेनिंग हो जाए तो। यही रीज़न है कि बहुत सारी कंपनीज जो ये कंटेंट जनरेशन के ऊपर आ रही है, वो सारी की सारी अपने खुद के मॉडल्स बना रही है। उन मॉडल्स को खुद पीछे भी मैनुअली ट्रेन किया जाता होगा, आपके इनपुट्स के हिसाब से भी ट्रेन किया जाता होगा, उसको मॉडिफाई करते रहते होंगे। पांचवी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो अभी भी हो रही है, पिछले एक दो साल से हो रही है और आने टाइम में और ज़्यादा अच्छी होगी, वो है प्रेडिक्टिव सजेशंस। मतलब आपकी अगर वेबसाइट है तो AI आपको बताएगा कि आपका बटन गलत है, AI आपको बताएगा कि आपका कंटेंट इस साइड पे होना चाहिए, AI आपको बताएगा कि आपने जो कंटेंट लिखा है वो ऐसी ऑप्टिमाइज नहीं है, यहाँ पे ये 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 चेंजेस ले आओ। AI आपको बताएगा कि अगर आप एड्स रन कर रहे हो तो आप अगर इन कीवर्ड्स को ऐड कर दोगे तो आपका रेवेन्यू बढ़ सकता है। AI आपको बताएगा अगर आप बजट बढ़ाओगे तो आपको इतना आरओआई बढ़ सकता है। AI आपको बताएगा कि अगर आप फेसबुक एड रन कर रहे हो तो भाई ग्राफिक्स में दिक्कत है, या फिर आपकी कॉपी में दिक्कत है, या फिर आपकी स्ट्रैटेजी ही फॉल्टी है। ये सब कुछ AI प्रेडिक्ट कर सकता है। तो ये है फ्यूचर ऑफ digital marketing, जो कि थोड़ा सा स्केरी भी लगता है और लगता है कि हमारी जॉब खा जाएगा, पर ऐसा नहीं होगा। क्योंकि देखिए सिंपल सी बात, ये जितने भी सजेशंस दे रहा है AI, एट लास्ट इसको यस और नो करने के लिए आपको एक ऐसा बंदा चाहिए जो इन चीज़ों को समझ पाए। हाँ, जॉब्स कम हो जाएगी, पर उन्हीं लोगों की जॉब्स रहेगी जो कि टेक्निकली साउंड होंगे, जिनको कंसेप्ट समझ में आते होंगे। अभी के टाइम पे आपको AI प्रेडिक्ट करता है बजट बढ़ा दो, क्या वो बजट बढ़ाना चाहिए, क्या उससे हमको फर्क पड़ेगा या फिर नहीं पड़ेगा? AI कहता है भाई कीवर्ड डाल दो, क्या वो कीवर्ड डालना लॉजिकल है या फिर नहीं? अगर लॉजिकल है तो जिस तरीके से वो डालने के लिए कह रहा है क्या वैसे ही डाले? अगर आपने गूगल एड्स यूज किया होगा तो गूगल एड्स क्या प्रेडिक्ट करता है, कहता है आपको सीधा कीवर्ड डाल दो ब्रॉड के अंदर। क्या हमको ब्रॉड में कीवर्ड डालना है या फिर नहीं डालना है? क्या हमारी स्ट्रेटजी के साथ जाएगा या फिर नहीं जाएगा? वो हमारे हाथ में रहेगा। हमको कहेगा कि बटन को इधर ले जाओ या फिर कलर को चेंज कर दो, क्या वो कलर्स हमारी ब्रांड किट के हिसाब से जाएंगे या फिर नहीं जाएंगे? ये सारी चीजें हमारे हाथ में रहेगी। तो डिजिटल मार्केटर को डरने की जरूरत नहीं है। डिजिटल मार्केटर को ये Tools आसानी प्रोवाइड करेंगे, ना कि आपकी जॉब खाएंगे। पर कहानी ये है, आपके कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए, आपको सारी चीजें समझ में आनी चाहिए।
तो चलिए, उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा, बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। और अगर आप Digital Marketing को डिटेल में सीखना चाहते हैं तो मैंने Free Digital Marketing का कोर्स बना रखा है, प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको देख सकते हैं।